लोकनायक जयप्रकाश नारायण और भोजपुरी लोकनाट्य को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने वाले भिखारी ठाकुर की जन्मभूमि सारण हमेशा से हाई प्रोफाइल सीट रही है। दिग्गजों का अखाड़ा होने के कारण इस सीट पर हमेशा सबकी नज़र होती है। इस बार भी ये सीट चर्चाओं में है क्योंकि यहाँ से Lalu yadav की छोटी बेटी Rohini Acharya और बीजेपी की तरफ से पूर्व केंद्रीय मंत्री राजीव प्रताप रूडी चुनाव लड़ रहे हैं। आखिर कौन पड़ेगा सारण में भारी? क्या Rohini Acharya अपने पिता की पुरानी सीट को बीजेपी से वापस लेने में कामयाब होगी या फिर राजीव प्रताप रूडी को मिलेगा यहाँ पांचवी बार सफलता? आखिर कौन जीतेगा सारण? क्या है यहाँ का राजनीतिक इतिहास, क्या है यहाँ का जातिगत समीकरण? इसके साथ ही हम आपको बताएंगे पिछले दो लोकसभा चुनाव का डिटेल्ड एनालिसिस और आखिर में बताएंगे कि कौन जीतेगा सारण का फाइनल कंक्लूजन। Bihar की राजधानी पटना से सिर्फ 70 किलोमीटर की दूरी पर लोकेटेड है saran loksabha. ये जिला गंगा, गंडक एवं घाघरा नदी से घिरा हुआ है। यह क्षेत्र कभी उद्योगों का गढ़ हुआ करता था। मढ़ौरा का चीनी मिल और विश्व प्रसिद्ध मॉर्टन चॉकलेट की फैक्ट्री भी यहीं थी। समय के साथ साथ यह उद्योग पूरी तरह से चौपट हो गया। हालांकि आज भी यहाँ रेल चक्का कारखाना, डीजल रेल इंजन, लोकोमोटिव कारखाना, Saran engineering rail coach factory है। उद्योग धंधा बंद होने से रोजगार के लिए पलायन यहाँ की प्रमुख समस्याओं में शामिल है। दोस्तों, इस लोकसभा सीट के राजनीतिक इतिहास की अगर बात करें तो 2009 से पहले इसे chapra लोकसभा सीट के नाम से जाना जाता था। परिसीमन के बाद 2009 में पहली बार यहां पर saran loksabha सीट के नाम से चुनाव हुआ था। ये सीट उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सतहत्तर तक कांग्रेस का गढ़ हुआ करता था। 1977 में पहली बार यहां से लालू प्रसाद यादव सांसद बने। वह यहां से उन्नीस सौ नवासी, 2004 और 2009 में जीतकर संसद पहुंचे। चारा घोटाले में सजा हो जाने के बाद Lalu yadav के चुनाव लड़ने पर रोक लग गई थी, इसलिए 2014 में राबड़ी देवी इस सीट से उतरी। लेकिन मोदी लहर में आरजेडी के सारे समीकरण फेल हो गए और चुनाव जीतकर राजीव प्रताप रूडी संसद पहुंचे। इसके पहले भी राजीव प्रताप रूडी उन्नीस सौ छियानवे और निन्यानवे में यहां से सांसद बन चुके थे, जबकि 2019 में उन्होंने Lalu yadav के समधी चंद्रिका राय को हराकर एक बार फिर से सारण सीट पर भाजपा का कमल खिलाया था। तो चलिए अब 2014, 2019 लोकसभा चुनाव और 2020 के विधानसभा चुनाव के बारे में थोड़ा डिटेल्स में बात कर लेते हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो बीजेपी, जदयू और आरजेडी यहां पर अलग अलग चुनाव लड़ रही थी। बीजेपी की तरफ से राजीव प्रताप रूडी कैंडिडेट थे, जदयू की तरफ से सलीम परवेज और आरजेडी की तरफ से राबड़ी देवी चुनाव लड़ रही थी। इस चुनाव में बीजेपी के राजीव प्रताप रूडी को तीन लाख चौवन हजार से अधिक वोट मिले, वहीं जदयू के सलीम परवेज को एक लाख से अधिक वोट मिले और राबड़ी देवी को तीन लाख से अधिक वोट मिले। इस चुनाव में बीजेपी के राजीव प्रताप रूडी को चालीस हजार वोटों से सफल सफलता मिलती है, वो चुनाव जीत जाते हैं। इसके बाद अगर देख, देखा जाए कि कौन सी पार्टी कितनी विधानसभा क्षेत्रों में 2014 में आगे रही, तो बीजेपी यहाँ पर तीन विधानसभा क्षेत्र में 2014 के चुनाव में आगे रही, जिसमें मरहौरा, chapra और अमनौर की विधानसभा शामिल थी। और वहीं आरजेडी भी तीन विधानसभा सीटों पर आगे रही थी, गरखा, परसा और और सोनेपुर। तो आप देख सकते हैं कि राबड़ी देवी के चुनाव लड़ने से यहाँ पर जो है बराबर दो विधान, तीन विधानसभा तीन विधानसभा क्षेत्रों में दोनों ही पार्टियां आगे थी। लेकिन अगर पोलिंग बूथ की बात की जाए तो कौन सी पार्टियां कितनी पोलिंग बूथ पर आगे थी इसका भी देख लेते हैं। बीजेपी जो है, बीजेपी को चौवन प्रतिशत से अधिक पोलिंग बूथ पर लीड मिलती है। वहीं आरजेडी को उनचालीस पॉइंट चार प्रतिशत पोलिंग बूथ पर लीड मिलती है और और जदयू के कैंडिडेट को 6.2 प्रतिशत पोलिंग बूथ पर लीड मिलती है। लेकिन जब 2019 का यहाँ पर लोकसभा चुनाव होता है और वहाँ पर Lalu yadav की फैमिली से कोई चुनाव नहीं लड़ रहा था, हालांकि Lalu yadav के समधी इस यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे, तब क्या परिणाम हुआ चलिए इसे भी एक बार देख लेते हैं। बीजेपी की तरफ से चुनाव लड़ रहे थे राजीव प्रताप रूडी और आरजेडी की तरफ से चुनाव लड़ रहे थे चंद्रिका रॉय। इसके साथ साथ हम आपको बता दें कि इस चुनाव में बीजेपी और जदयू के बीच गठबंधन हो चुका था, तो कहीं ना कहीं जो जदयू का वोट था वो बीजेपी के साथ मिलता है और बीजेपी को इस चुनाव में बावन पॉइंट नौ परसेंट वोट मिलता है और आरजेडी को इस चुनाव में अड़तीस पॉइंट चार प्रतिशत वोट मिलता है। यानी बीजेपी के राजीव प्रताप रूडी को चार लाख छियानवे हज़ार के करीब करीब वोट मिलता है और, और आरजेडी के चंद्रिका राय को तीन लाख साठ हज़ार से अधिक वोट जो है यहाँ पर मिलते हैं और इस चुनाव में बीजेपी को एक लाख छत्तीस हज़ार वोटों से जो है वो जीत मिलती है। यहाँ यानी एक बहुत बड़ा जीत यहाँ पर देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ की सभी छः विधानसभा सीटों पर यहाँ पर बीजेपी जो है वो इस चुनाव में आगे आगे रहती है। अगर हम इसको पोलिंग बूथ वाइज देख लें कि कौन सी पार्टी कितनी पोलिंग कितनी प्रतिशत पोलिंग बूथ पर आगे रही, तो इस बार बीजेपी का पोलिंग बूथ पर लगभग छियासठ प्रतिशत जो पोलिंग बूथ पर बीजेपी का कब्जा रहा, छियासठ प्रतिशत पोलिंग बूथ पर बीजेपी आगे रही। वहीं आरजेडी जो है वो तैंतीस प्रतिशत पोलिंग बूथ पर ही आगे रह सकी। तो आप देख सकते हैं कि बीजेपी और, और जदयू के मिलकर चुनाव लड़ने से यहाँ पर साफ साफ जो है वो दोनों ही गठबंधन को फायदा होता है। और अब चलिए 2020 के विधानसभा चुनाव की बात कर लेते हैं कि 2020 के विधानसभा चुनाव में किस पार्टी को यहाँ पर कितना फ़ायदा मिलता है। जब saran loksabha सीट में 2020 में विधानसभा चुनाव होता है तो यहाँ पर जो स्पष्ट फ़ायदा है वो आरजेडी को देखने को मिलता है। यहाँ की चार विधानसभा सीट पर आरजेडी को जीत मिलती है और बीजेपी को सिर्फ दो विधानसभा सीटों पर जीत मिलती है। तो आप देख सकते हैं विधानसभा चुनाव का ये परिणाम रहा था। तो अब चलिए अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर saran loksabha सीट के जातीय समीकरण की बात करें तो यहाँ यादव और राजपूत जाति के उम्मीदवारों के बीच जो है वो अक्सर मुकाबला देखने को मिलता है। आरजेडी की नज़र जो है यहाँ पर MY समीकरण पर होती है, तो वहीं बीजेपी को राजपूत और वैश्य वोटों पर भरोसा होता है। तो चलिए हम आपको थोड़ा और डिटेल्स में बताने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर जो जातीय समीकरण है वो कैसा है और इस चुनाव में कौन सा वोट जो है वो किस तरफ जा सकता है। दोस्तों एक वेबसाइट है चाणक्य डॉट कॉम, अगर उसकी माने तो यहाँ पर राय टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है वो लगभग 19.3 प्रतिशत के करीब करीब है। वहीं सिंह टाइटल लगाने वालों की संख्या 17.5 प्रतिशत के करीब है और मुस्लिम टाइटल लगाने वालों की जो संख्या है वो 9.5 प्रतिशत के करीब करीब इस विधानसभा में है। वहीं शाह टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है यहाँ पर 7.6 प्रतिशत के करीब करीब है। महतो टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है वो 6.8 परसेंट है। प्रसाद टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है वो 4.1 परसेंट है। मांझी टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है वो तीन पॉइंट तीन प्रतिशत है। राम टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है वो पाँच पॉइंट एक प्रतिशत है। वहीं यादव टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है वो एक पॉइंट आठ परसेंट है। ठाकुर जो टाइटल लगाने वालों की संख्या है जो वो एक पॉइंट सात परसेंट है। तो आप इस हिसाब से जो है वो जोड़ सकते हैं कि कौन सी टाइटल जो है वो कौन सी जात जाति के लोग यहाँ पर लगाते हैं, तो इससे आपको समझने में जो है वो आसानी रहेगी। तो इस तरह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस लोकसभा क्षेत्र में जो है किस जाति के कितनी प्रतिशत आबादी है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि मोटा माटी यहाँ पर किस जाति की कितनी आबादी है। तो चलिए अब आपको फाइनल कंक्लूजन बताते हैं कि आखिर सारण लोकसभा सीट पर कौन इस बार जीत सकता है। यहाँ पर इस बार Rohini Acharya चुनाव लड़ रही हैं। 2014 में यहाँ पर राबड़ी देवी चुनाव लड़ी थी। Rohini Acharya के साथ एक एडवांटेज है और माना जा रहा है कि उनके साथ एक सहानुभूति है, क्योंकि उन्होंने अपने पिता को किडनी डोनेट किया है और इस बात को जो है मीडिया में काफ़ी हाईलाइट भी किया गया है। तो कहीं ना कहीं लोगों का मानना है कि Rohini Acharya को एक सहानुभूति मिलेगा saran loksabha की जनता से, क्योंकि वहाँ से Lalu Prasad yadav जो है चुनाव जीतते रहे हैं। तो ऐसे में जो है Rohini Acharya को कहीं ना कहीं एक एडवांटेज मिल सकता है। वो महिला हैं तो कहीं ना कहीं वो अपने आप को जो जिस तरीके से प्रोजेक्ट कर रही हैं कि वो सारण की बेटी हैं और इसका फ़ायदा जो है इस चुनाव में उन्हें देखने को मिल सकता है। लेकिन फ़ायदा तभी मिलेगा जब भी rjd को यहाँ पर MY समीकरण में सेंध नहीं लगता है। अगर आर rjd को यहाँ पर जो MY जो समीकरण है उनका, अगर उनका पूरा पूरा वोट मिलता है Rohini Acharya को, तो यहाँ पर एक बेनिफिट जो है वो Rohini Acharya के साथ जा सकता है। लेकिन इसके साथ ही उन्हें MY समीकरण में कई अन्य जातियों का भी जो वोट है वो उन्हें जोड़ना पड़ेगा, जैसे कि महिलाओं का वोट जोड़ना पड़ेगा, युवाओं का वोट जो है उन्हें अपने साथ जोड़ना पड़ेगा, तभी वहाँ पर Rohini Acharya को फ़ायदा देखने को मिल सकता है। दूसरी बात अगर बीजेपी की रही तो यहाँ पर बीजेपी की तरफ से राजीव प्रताप रूडी चुनाव लड़ रहे हैं। राजीव प्रताप रूडी पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं। राजीव प्रताप रूडी के साथ दिक्कत यह है कि वो लगातार दो बार से सांसद है, तो उनके साथ जो है एक एंटी इनकम्बेंसी भी काम कर रहा है, तो एक नाराज़गी उनके प्रति होगी। लेकिन दूसरी बात यह भी है कि राजीव प्रताप रूडी की जो छवि है वो नीट एंड क्लीन की है, कई मामले में वो बेहतरीन काम भी करते रहे हैं। तो ऐसे में उनका जो है एक मोदी फैक्टर, राम मंदिर फैक्टर, इन सारे फैक्टर को अगर मिला दिया जाए तो यहाँ पर एक राजीव प्रताप रूडी के साथ भी बेनिफिट मिल सकता है। इसके अलावा इस लोकसभा सीट पर राजपूत वोटरों की अच्छी खासी संख्या है, वहीं वैश्य वोटर हैं, तो इन वोटरों का जो सपोर्ट है वो बीजेपी की तरफ जो है अक्सर आमतौर पर देखने को मिलता है। तो इसका सपोर्ट जो है राजीव प्रताप रूडी को इसका फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बाकी जो फैसला है वो यहाँ की जनता ही करेगी। आपको क्या लगता है कौन जीत सकता है इस बार saran loksabha सीट? क्या Rohini Acharya को यहाँ पर मौका मिलेगा या फिर राजीव प्रताप रूडी एक बार फिर यहाँ पर जीतने में कामयाब होंगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।